नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम Albugo के बारे में अध्ययन करेंगे। Albugo सबसे पहले देखते हैं हम इसकी वर्गीकृत स्थिति। वर्गीकृत स्थिति की बात करते हैं तो यह प्रभाग यूमाइकोटा, उपप्रभाग मैस्टिगोमाइकोटिना, संवर्ग ऊमाइसिटीज, गण पेरोनोस्पोरेल्स, कुल एल्बुजिनेसी तथा वंश Albugo. इस प्रकार से ये है जो Albugo की वर्गीकृत स्थिति है। अब हम देखते हैं इसका प्राप्ति स्थान एवं वितरण। Albugo अपने कुल का अर्थात एल्बुजिनेसी कुल का एकमात्र कवक वंश है। इसकी समूचे विश्व में लगभग 30 प्रजातियां पाई जाती है। इनमें से लगभग 17 प्रजातियां हमारे भारत के देश के अंदर प्राप्त मिलती है। इसकी अधिकांश प्रजातियां समशीतोष्ण या उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में सामान्यतः शाकीय पादपों पर अविकल्पी अंतःपरजीवी के रूप में पाई जाती है, यानी ओब्लिगेट एंडोपैरासाइट्स के रूप में। इन सब में से जो Albugo की विभिन्न जातियां हैं, इनमें से Albugo कैंडिडा सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रजाति है, क्योंकि यह आर्थिक महत्व के पौधों के अंतर अंदर रोग पैदा करती है। अतः अन्य सभी स्पीसीज की तुलना में ये स्पीसीज ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। सामान्यतः ये स्पीसीज है जो क्रूसीफेरी कुल के पौधों में वाइट रस्ट नाम अर्थात श्वेत कीट रोग नामक एक पादप रोग उत्पन्न करती है, जिसके कारण फसल को काफ़ी है जो आर्थिक नुकसान होता है। रोग के रूप में आप देखोगे तो इस प्रकार से आपको सिम्टम्स दिखाई देते हैं।
जिसको हम यहाँ पर आप इमेज देख रहे हैं, ये है आइपोमिया स्पीसीज की, जो कि Albugo आइपोमी पेंड्रेनी से संक्रमित है, जिसके अंतर्गत आप देख रहे हैं गोल्स का निर्माण हो रहा है संक्रमण के कारण। इसके अलावा जो सेकंड इमेज देख रहे हो, इसके अंतर्गत आपको है जो एक मूली, जिसे हम वैज्ञानिक भाषा में रेफेनस सटाइवस कहते हैं, कि इन्फेक्टेड लीफ है Albugo के द्वारा, जिसके द्वारा पर्ण में आप देख रहे हो तो गोल गोल जो आपको व्हाइट पस्टूल्स नजर आ रहे हैं, और साथ ही आपको जो इसके इन्फ्लोरेसेंस के अंतर्गत हाइपरट्रॉफी साइड में देखने को मिल रही है, जो कि आपको यहाँ पर बी के रूप में दिखाया गया है। वहीं इस Albugo जीनस के अंतर्गत कार्यकी या जैविक विशिष्टीकरण पाया जाता है। कार्यकी या जैविक विशिष्टीकरण से हमारा तात्पर्य है कि इसके अंतर्गत Albugo की जो एक जाति है, उस जाति के अंदर भी कई उपजातियां अर्थात रेसेज पाई जाती है, और एक पार्टिकुलर उपजाति एक पार्टिकुलर जात, पादप जाति को ही संक्रमित करती है, ठीक है ना। इसको हम बोलते हैं जैविक विशिष्टीकरण, यानी मूली को संक्रमित करने वाली Albugo कैंडिडा की उपजाति गोभी पर संक्रमण नहीं करती है, ठीक है ना। तो ऐसी उपजातियों को हम क्या कहते हैं, जैविक उपजाति या बायोलॉजिकल रेस। थैलस संरचना, थैलस है जो इसके अंतर्गत अर्थात सुकाय, इसका अंशकाय फलिक, शाखित, संकोशिक, पट रहित और अंतर्कोशिकीय प्रकार का होता है, यानी परपोषी के अंदर उसके ऊतकों में वृद्धि करता है। और इसका जो कवक जाल होता है परपोषी ऊतकों के अंतर्गत, वो अपना पोषण प्राप्त करने के लिए इन कवक जाल के अंतर्गत कुछ विशिष्ट प्रकार की अंतर्कोशिकीय स्थानों में घुंडीनुमा संरचनाओं का निर्माण होता है, जिसे हम चूसकांग कहते हैं, और ये इन चूसकांगों के द्वारा परपोषी ऊतकों से अपना पोषण प्राप्त करता है। यहाँ पर आप है जो परपोषी ऊतकों के अंतर्गत मौजूद इसकी चूसकांग संरचना का व्यू देख रहे हैं।
पहले चित्र एक के अंतर्गत आप देख रहे हैं कि कवक जाल परपोषी ऊतक में किस प्रकार से व्यवस्थित रहता है, यानी परपोषी के ऊतकों के अंतर्गत कवक जाल है जो अंतरकोशिकीय यानी कोशिकाओं के बीच में है जो फैला रहता है। और दूसरे में आपको दिखाया गया है उसका लार्ज करके चित्र दिखाया गया है, इसके अंदर कवक जाल से निर्मित चूसकांग किस प्रकार के होते हैं उसके चूसकांग का आपको है जो एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक व्यू दिखाया गया है। अब हम बात करते हैं जनन की। तो Albugo के अंतर्गत जनन प्रक्रिया की बात करते हैं तो सबसे पहले जनन के अंतर्गत अलैंगिक जनन। अलैंगिक जनन सामान्यतः अनुकूल परिस्थितियों में ही होता है, संपन्न होता है। यह परपोषी के संक्रमण के पश्चात भोजन एवं वातावरण की अनुकूल परिस्थितियों के अंदर ही संपन्न होता है। इस अलैंगिक जनन के अंतर्गत विशेष प्रकार की संरचना है जिसे हम बीजाणुधानियां कहते हैं, उनका निर्माण होता है और इन बीजाणुधानियों का निर्माण बीजाणुधानी धर पर होता है। यानी आप इस चित्र के अंतर्गत देख रहे होंगे कि ये आपका है जो कवक जाल है, ये कवक जाल हम पहले पढ़ चुके हैं कि परपोषी के ऊतकों में अंतरकोशिकीय स्थलों में होता है। यहाँ पर आप देख लो एक लीफ आपको काट दिखाया गया, ये लीफ की है जो ऊपरी ऐसे कह सकते हो कि परपोषी की बाह्य त्वचा है और ये है जो इसके अंदर परपोषी के अंदर है जो आपका इतना एरिया है अंतरकोशिकीय स्पेस में है जो ये कवक जाल ग्रोथ कर रहा है। इसमें से कुछ कवक तंतु है जो ऊर्ध्व यानी खड़े हो जाते हैं बाह्य त्वचा के समान सॉरी समकोण पर, और इनको हम बोलते हैं बीजाणुधानी धर। और इनके ऊपर है जो क्या बनती है बीजाणुधानियां, और उन बीजाणुधानियों में है जो बीजाणुओं का निर्माण होता है। अब जब ये कवक तंतु बीजाणुधानी धर के रूप में कार्य करते हैं तो इन बीजाणुधानी धर कवकों के ऊपर है जो सॉरी कवक तंतु के ऊपर क्या निर्माण निर्मित होती है बीजाणुधानियां, जो कि आप यहाँ पर दिख रहे हैं। और ये बीजाणु अगर यानी बीजाणुधानी के अंदर अगर जीवद्रव्य खंडों में विभक्त नहीं होता है और एक साथ इकाई के रूप में जिसमें आठ केंद्रक लगभग होते हैं, तो इस प्रकार की संरचना को हम बोलते हैं कोनिडियम, और इनकी कोनिडियम की चैन को हम बोलते हैं कोनिडिया। और दो कोनिडियम के बीच में एक पट पाया जाता है, इसे हम डिसजंक्टर करते हैं, और इस पट के हटने से या नष्ट होने से है जो ये कोनिडिया पृथक हो जाते हैं। कोनिडिया अंकुरित होने पर नए कवक जाल को जन्म देते हैं।
जब ये बीजाणुधानियां बीजाणुओं का निर्माण करती है तब हम इसको बीजाणुधानी बोलते हैं, और जब ये कवक तंतु ऊर्ध्व कवक तंतु कोनिडिया का निर्माण करते हैं तब हम इसको है जो कोनिडियम धर कहते हैं। यानी कहने का मतलब है कि अलैंगिक जनन के अंतर्गत कवक तंतुओं द्वारा दो प्रकार की बीजाणुधानियों का निर्माण हो सकता है। एक है सामान्य बीजाणुधानी जिसे हम बीजाणुधानी कहते हैं, दूसरे है कोनिडिया। तो जिन संरचनाओं में बीजाणुओं का निर्माण होता है उसको बोलते हैं बीजाणुधानी, और जिन संरचनाओं में कोनिडिया का निर्माण होता है उनको बोलते हैं हम कोनिडिया, सॉरी अपने कोनिडियम धानी। कोनिडिया सीधे ही अंकुरित होकर के नए कवक जाल को जन्म देते हैं, जबकि बीजाणु धारणे के अंदर निर्मित बीजाणु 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 धारणे के अंदर जो जीवद्रव्य होता है वो बहुकेंद्रकी होता है, बाद में है जो वो एक केंद्र की खंडों में विभक्त हो जाता है और प्रत्येक खंड है जो रूपांतरित होकर के एक चल बीजाणु का निर्माण करता है। चल बीजाणु है जो आपके वृत्ताकार आकार के होते हैं और द्विकशाभिकी होते हैं। कुछ समय तक यह है जो तैरने के पश्चात अपनी कशाभिकाएं गिरा देते हैं और बाद में ये गोल होकर के एक पुट्टी का निर्माण अपने चारों तरफ कर लेते हैं और बाद में ये पुट्टी अंकुरित होकर के एक जनन नलिका बनाती है, जो ये जनन नलिका परपोषी ऊतकों में पुनः प्रवेश करके एक वापस पुनः है जो एक नया संक्रमण प्रारंभ करती है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि परपोषी के अंतर्गत संक्रमण फैलाने में सबसे महत्वपूर्ण जो रोल होता है वो होता है अलैंगिक जनन का, जिसके अंतर्गत स्पेशली कोनिडिया का। ये जब कोनिडिया अत्यधिक मात्रा में होस्ट के अंदर निर्मित होते हैं तो होस्ट की एपिडर्मिस पर प्रेशर पड़ता है, जिसके फलस्वरूप एपिडर्मिस फट जाती है और फटने से ये कोनिडिया व्हाइट पाउडर के रूप में बाहर आ जाते हैं। ठीक है ना, इसी कारण हम इस रोग को व्हाइट रस्ट के नाम से जानते हैं, श्वेत कीट के रोग के नाम से। लैंगिक जनन, लैंगिक जनन के अंतर्गत लैंगिक जननांगों का निर्माण होता है और लैंगिक जननांगों का निर्माण परपोषी के अंदर थोड़ा सा डीप में होता है, यानी परपोषी की बाह्य त्वचा के समीप स्थित कवक जाल से नहीं होकर के उसके अंदर भीतर की ओर डीपली जो होता है कवक जाल, वहां पर है जो लैंगिक जननांगों का निर्माण होता है। लैंगिक जननांगों के रूप में नर जननांग को हम पुंधानी तथा मादा जननांग को अंडधानी कहते हैं। पुंधानी और अंडधानी दोनों का निर्माण पास पास के कवक तंतुओं से होता है ताकि निषेचन की प्रक्रिया को आसानी से संपन्न कराया जा सके।
यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि दो कवक तंतु जो आपको एक फीमेल ब्रांच है, एक मेल ब्रांच है, पास पास स्थित है। फीमेल ब्रांच का जो ऊपरी सिरा है, ये है जो फूल करके एक गुम्बदाकार स्ट्रक्चर का निर्माण करता है, जिसे हम आपके बाद में विकसित होकर यंग उगोनियम बनाएगा। उसी तरह से मेल ब्रांच है, उसके अंदर भी आपको मुद्राकार आकृति की संरचना बनाई देखती है, जो बाद में अपने पीछे वाले कवक तंतु से एक सेप्टा के द्वारा पृथक हो जाती है। यानी नर जननांग और मादा जननांग जब निर्माण होता है तो इनका है जो पीछे वाले कवक तंतुओं से एक पट निर्माण के द्वारा इनका है जो पृथक्करण हो जाता है। ये उनसे जुड़े रहते हैं, लेकिन इनके जीवद्रव्य वगैरह के इनका है जो केंद्रकों का आवागमन बंद हो जाता है। अब आगे चल करके ओगोनियम के अंदर बहुत सारी रिक्तिकाएँ होती है और ये रिक्तिकाएँ समान रूप से पूरे ओगोनियम के अंतर्गत व्याप्त, अंतर व्याप्त रहती है। आगे चल करके ये रिक्तिका बड़ी हो जाती है, बड़ी हो जाने के फलस्वरूप आपस में मिल जाने से बड़ी होती है, बड़ी हो जाने के फलस्वरूप इसका जीवद्रव्य ओगोनियम का दो भागों में बढ़ जाता है। एक है जो आपके उपप्लाज्म कहलाता है और दूसरा परिधि की तरफ़ जो होता है उसको हम पेरिप्लाज्म या परिध्रुवीय कहते हैं। इसी तरह से एंथेरिडियम के अंदर भी कई सारे केंद्रक होते हैं और परिपक्व अवस्था में ये सारे केंद्रक है जो नष्ट होकर केवल एक केंद्रक बचता है, जिसे हम है जो नर युग्मक के रूप से जानते हैं। अब परिपक्व अवस्था में जब दोनों जननांग परिपक्व हो जाते हैं, अंडधानी और पुंधानी, तो अंडधानी के अंदर बीज का जो उपप्लाज्म होता है वो ज़्यादा सघन और संहत बन जाता है, जिसे हम सिनोसेंट्रम कहते हैं। और पुंधानी के अंतर्गत एक फर्टिलाइजेशन ट्यूब बोलते हैं, वो विकसित होती है। उस इस ट्यूब के द्वारा इसका नर युग्मक सिनोसेंट्रम के पास जाकर के विसर्जित हो जाता है और बाद में ये मादा युग्मक अर्थात अंड के साथ में संयोजित हो जाता है। इस घटना को हम बोलते हैं निषेचन। निषेचन की प्रक्रिया के समाप्त होने के पश्चात, पूर्ण होने के पश्चात सिनोसेंट्रम संरचना डिसअपियर हो जाती है। इसके बाद में दोनों केंद्रकों का संयोजन होता है, अर्थात प्लाज्मोगेमी के पश्चात कैरियोगेमी संपन्न होती है। लैंगिक जनन की ये प्रक्रिया इसके अंतर्गत है जो गेमेटेंजियल कॉन्टैक्ट टाइप की होती है।
दोनों केंद्रकों के संयोजन होने से द्विगुणित केंद्र का निर्माण होता है और ये संरचना अब ऊस्पोर अर्थात निषिक्तांड कहलाती है। निषिक्तांड अपने चारों तरफ़ मोटी भित्ति का श्रावण कर लेता है, अर्थात इसकी भित्ति द्विस्तरीय होती है, जिसे हम बाह्य चोल और अंतर चोल के नाम जानते हैं। कभी कभी है जो ऊस्पोर के अंतर्गत एक तीसरी परत का भी निर्माण होता है, जो बाह्य चोल और अंतर चोल के मध्य में होती है, जिसे हम मध्य चोल के नाम से जानते हैं। अब इस द्विगुणित केंद्रक के अंदर अर्धसूत्री विभाजन तुरंत नहीं होकर के कुछ समय तक ये ऊस्पोर रेस्टिंग स्टेज में जाता है, विश्राम अवस्था में रहता है। अनुकूल परिस्थितियाँ आने पर ये ऊस्पोर का द्विगुणित केंद्रक अर्धसूत्री विभाजन करता है, जिसके फलस्वरूप बाद में कई समसूत्री विभाजन होते हैं, जिसके फलस्वरूप अनेकों केंद्रक बनते हैं और ये केंद्रक अर्थात ऊप्लाज्म का जो, सॉरी, ऊस्पोर का जो जीवद्रव्य होता है वो अनेक एक केंद्र की जूस्पोर के रूप में रूपांतरित हो जाता है। यह जूस्पोर कुछ समय तक तैरने के पश्चात अपनी कशाभिकाएँ गिरा देते हैं और एक गोल पुट्टीनुमा संरचना का निर्माण करते हैं और ये पुट्टी अंकुरित होकर के नवीन कवक जाल का निर्माण करती है और पुनः परपोषी पादप ऊतकों को संक्रमित करती है। तो लैंगिक जनन की प्रक्रिया हमेशा प्रतिकूल परिस्थिति में संपन्न होती है और लैंगिक जनन संरचनाओं के निर्माण के समय परपोषी ऊतकों में हमें हाइपरट्रॉफी देखने को मिलती है। हाइपरट्रॉफी से मतलब है जो कोशिका है उनकी आकार बड़ा हो जाता है, उनकी आकृति विकृत हो जाती है, जिसके फलस्वरूप पत्ती एवं तना साथ ही साथ पौधे के जो पुष्पीय भाग होते हैं वो है जो मेलफॉर्म्ड या विकृत हो जाते हैं। फिर हम Albugo के जीवन चक्र की बात करें तो Albugo के जीवन चक्र के अंतर्गत आप देखेंगे तो Albugo में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के अंतर्गत आप देखेंगे तो कोनिडिया या बीजाणु धानियाँ निर्मित होती है। अगर कोनिडिया निर्माण होते हैं तो कोनिडिया अपने कोनिडिया बीजाणु धानी के अंदर कोनिडिया बनते हैं और कोनिडिया है जो अंकुरित होकर के नवीन कवक जाल का निर्माण करते हैं। अगर बीजाणु धानियाँ बनती है तो इन बीजाणु धानियों के अंतर्गत चल बीजाणु बनते हैं, चल बीजाणु अंकुरित होकर के नवीन कवक जाल को निर्माण करते हैं। इस चक्र को हम कहते हैं अलैंगिक जनन। वहीं लैंगिक जनन के अंतर्गत लैंगिक जननांग पुंधानी और अंडधानी का निर्माण होता है। पुंधानी के अंतर्गत अपन देखते हैं तो नर युग्मक और अंडधानी के अंतर्गत एग, अंड या मादा युग्मक का निर्माण, दोनों के संयोजन जिसको हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं, जो कि गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट विधि द्वारा संपन्न होता है। इसके फलस्वरूप एक द्विगुणित ऊस्पोर का निर्माण होता है। ऊस्पोर के अंतर्गत म्यूसिस के फलस्वरूप ऊस्पोर का अंकुरण होता है। अंकुरण से जूस्पोर का निर्माण होता है और जूस्पोर बाद में जर्मिनेट होकर के पुनः है जो कायिक कवक जाल का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से Albugo का जीवन चक्र संपन्न होता है। Thanks.